IPL 2023 के खत्म होने के बाद अब IPL 2024 के लिए सभी टीमों ने अपना अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया है। तो इस वीडियो में हम आपको तीन ऐसे प्लेयर्स का नाम बताएंगे जो कि बहुत ही बड़े खिलाड़ी हैं और IPL 2024 के ऑक्शन से पहले ही इन तीनों प्लेयर्स का नया टीम घोषित हो चुका है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होगा, इसीलिए वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि IPL 2023 में कुछ टीमों का प्रदर्शन बहुत ही ज़्यादा खराब था, तो अब सभी टीमें अपने वीक पॉइंट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए अभी से ही स्ट्रेटजी बनाना स्टार्ट कर चुकी है। तो आइए जानते हैं उन तीनों प्लेयर्स के बारे में जिनका नया टीम पहले ही घोषित हो चुका है। तो पहले बड़े प्लेयर है Mitchel Starc और डब्ल्यूटीसी के फाइनल के खत्म होने के बाद Mitchel Starc ने आधिकारिक तौर पर बता दिया कि वो साल 2024 के ऑक्शन का पार्ट बन सकते हैं। तो उस कंडीशन में Mitchel Starc को दो टीमें टारगेट करेगी, जिसमें नाम आता है मुंबई इंडियंस और कोलकाता नाइट राइडर्स का। और इसके पीछे का सिंपल लॉजिक है कि मुंबई की टीम जोफ्रा आर्चर को बाहर करेगी तो उनके भरपाई के लिए स्टार्क के ऊपर ये लोग बोली लगाएंगे और इसके साथ ही कोलकाता की टीम लॉकी फर्ग्यूसन को बाहर करेगी, तो इस वजह से कोलकाता भी Mitchel Starc के ऊपर ऑक्शन में बोली लगाती हुई नजर आ सकती है। तो कुल मिलाकर के Mitchel Starc को मुंबई और कोलकाता ये दो टीमें मुख्य रूप से टारगेट करेगी। वहीं इस लिस्ट के दूसरे बड़े प्लेयर हैं देवदत्त पडिक्कल और देवदत्त पडिक्कल राजस्थान की टीम को छोड़ करके ऑक्शन का पार्ट बन सकते हैं। तो उस कंडीशन में पडिक्कल को सीएसके की टीम टारगेट कर सकती है, क्योंकि सीएसके के अंबाती रायडू रिटायर हो चुके हैं, तो उनके भरपाई के लिए पडिक्कल को चेन्नई की टीम ऑक्शन में टारगेट करना चाहेगी। और इसके साथ ही देवदत्त पडिक्कल को सनराइजर्स हैदराबाद भी टारगेट करेगी, क्योंकि हैदराबाद की टीम को नए ओपनर की तलाश है, तो इस वजह से पडिक्कल के ऊपर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम भी ऑक्शन में बोली लगा सकती है। तो आपके हिसाब से पडिक्कल कौन सी आईपीएल टीम में जाएंगे, कमेंट में बताएं। वहीं इस लिस्ट के तीसरे अंतिम प्लेयर हैं Andre Russell और Andre Russell को काफी सारे क्रिकेट रिपोर्ट्स में क्लेम किया गया है कि कोलकाता की टीम रिलीज करेगी। तो अगर Andre Russell ऑक्शन का पार्ट बनेंगे तब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम इस बड़े खिलाड़ी को टारगेट करना चाहेगी। और इसके पीछे का कारण है कि आरसीबी के दिनेश कार्तिक अब मैच को आसानी से फिनिश नहीं कर पाते हैं, तो आरसीबी को ताबड़तोड़ फिनिशर की तलाश है। तो इस वजह से रसल अगर ऑक्शन का पार्ट बनेंगे तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर इस बड़े प्लेयर के ऊपर नीलामी में बोली लगाएगी, या फिर हो सकता है कि अगर रसल ऑक्शन में आए तो कोलकाता की टीम इस बड़े खिलाड़ी को रिबाई करने का प्रयास करे, यानी कि इनको कम दामों में ऑक्शन में भेज करके दोबारा से खरीदने का प्रयास करें। तो कुल मिलाकर के इस साल के ऑक्शन में Mitchel Starc, Andre Russell, Padikkal जैसे काफ़ी सारे प्लेयर्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपके हिसाब से IPL 2024 के ऑक्शन में कौन-कौन सा खिलाड़ी सबसे एक्सपेंसिव बिकेगा, आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।